ठीक हो गया जी। अब इस लेक्चर के अंदर बड़ा शॉर्ट सा लेक्चर है, आपको ट्रेनिंग, वैलिडेशन और टेस्टिंग की बेस पे, लॉस की बेस पे आपको फिटनेस ऑफ द मॉडल के बारे में बताने वाला हूँ और कुछ फिगर्स को हम देखेंगे बाय द वे, और ये फिगर्स हमें बताएंगे कि आपका मॉडल कितना अच्छा काम करने वाला है या आपका मॉडल कितना खराब काम करने वाला है। तो आइडियल केस क्या होता है वो भी हम देखेंगे, आपको तस्वीरों से पता चल जाएगा कि ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस ये किस तरीके से और क्यों मैटर करते हैं, ठीक है। और कई पैटर्न्स आते हैं, जैसे मैंने पिछले लेक्चर में आपको दिखाया, आपको कभी वो लॉस नीचे आता दिखाई देगा, जैसे पहली तस्वीर में आपने देखा था एक सौ बावन जब हमारे चले थे इपॉक्स, फिर वो ऐसे ऊपर को लॉस जाना स्टार्ट हो गया, कभी-कभी वो लॉस नीचे ही नहीं आता। तो हम कैसे ऑब्जर्व करेंगे कि भाई हमारा न्यूरल नेटवर्क क्यों अच्छा है या क्यों खराब है। आइडियल केस ये होता है कि दोनों ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस, यानी कि जब आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं तब भी वो अच्छा रिजल्ट दे और जब वो उसको वैलिडेट करें क्विज में तब भी अच्छा दे। ये ना हो कि पढ़ाते हुए तो बच्चे को सारा याद है, बाद में गजनी बन गया वो। सो मॉडल जो है वो काम खराब कर देता है। फिर हमें ये चीज माइंड में रखनी है कि ट्रेनिंग देर पा हो, उसको आइडियल केस कहते हैं, यानी कि दोनों की लॉस एट ए टाइम नीचे आ रहे हो और वो ऊपर ना जाए, इसको आइडियल केस कहते हैं। ओवरफिटिंग क्या होता है, अगर training loss continues to decrease with the time but validation loss decreases initially and then start increasing. इसका मतलब जो पिछली एग्जांपल मैंने आपको दिखाई है यहाँ पे, यहाँ पे यही हो रहा था। अगर मैं आपको ऊपर लेके जाऊं, ये चीज ये क्या है जी हमारी, फिर अगर मैं इस एग्जांपल पे दोबारा आऊं, this is called overfitting. Overfitting क्यों होती है? जब आपका ट्रेनिंग लॉस तो डिक्रीज कर रहा है लेकिन वैलिडेशन, यानी कि अगर आप देखें गौर से तो वैलिडेशन हमारी ऑरेंज लाइन है, तो ये एक पॉइंट के बाद इंक्रीज करने लग गया। क्यों कर रहा है इसके बारे में बाद में बहस करते हैं, बट फॉर नाउ तो इसको कहते हैं ओवरफिटिंग। इसको कैसे सेट किया जाता है वो भी मैं आपको बताता हूं। अगर बहुत ही अच्छा पड़ जाए ना मॉडल, तब आपकी ओवरफिटिंग होती है। सुनिएगा, this happens when the model learns the training data too well, capturing noise and outliers as well. समझ आई? जनरलाइज नहीं है, वो नॉइज और आउटलायर्स को भी डेटा मान गया, इस वजह से ओवरफिटिंग है। अंडरफिटिंग क्या है? If both of the training loss and the validation loss are high और if they decrease initially and then plateau while still being high, then the model is underfitting. यानी कि एक जगह पे आके रुका है, फिर वो वहीं पे रुक गया, फिर हाई है, लेकिन मतलब वन के पास पास ही है और वो एक स्टॉप कर गया, यानी कि वो वन के पास पास रहते हुए डिक्रीज नहीं किया, वहीं पे एक प्लेटू ले गया। प्लेटू का मतलब होता है कि बिल्कुल प्लेन होगी वहां पे पूरी की पूरी curve, उसको कहते हैं अंडरफिटिंग। हाई बायस या हाई वेरिएंस होगा तो वो भी हम देखते हैं। तो इनको रेक्टिफाई करने के लिए मैंने मेथड बताए हैं। आपको रेगुलराइजेशन टेक्निक्स यूज करनी पड़ती हैं, आपको लेयर्स को ड्रॉप करना पड़ता है, यानी कि ड्रॉप आउट लेयर्स आपको लगानी पड़ती हैं वहां पे कि आप लेयर्स जो ज्यादा यूज करें उसको कम कर दें। अब समझ आई लेयर्स क्यों कम करनी क्यों ज्यादा करनी। एक क्वेश्चन आया था कि अगर आपका डेटा ओवर ट्रेन हो रहा है ना, उसमें से लेयर्स रिड्यूस कर दें।
या आप रेगुलराइजेशन मेथड्स को यूज कर लें, विच वी विल सी इंशाल्लाह लेटर ऑन, या आप डेटा ज्यादा ऐड करें, या रिड्यूसिंग मॉडल कम्प्लेक्सिटी, यानी कि न्यूरॉन्स को कम कर दें। अगर आप कहते हैं मेरा मॉडल बहुत अच्छा ट्रेन हो, 128 न्यूरॉन रख दिए पहली लेयर में या 1050 रख दिए, सो यू नो दैट कि उसको रिड्यूस करना है ओवर फिटिंग के लिए। अंडर फिटिंग के लिए क्या है कि मॉडल को और कम्प्लेक्स करें, इसका उल्ट हो जाएगा ओवर फिटिंग का सारा। तो हमें एक जनरलाइज चाहिए इन दोनों के दरमियान, ना ज्यादा ना कम, ठीक है, क्योंकि हर चीज मिजान में अच्छी लगती। ओके, उनका है ना ये स्लोगन, ना ज्यादा ना कम, बट सेहत हरदम, ऐसे करके ना हर चीज मिजान में अच्छी लगती है। तो high bias and high variance के लिए हम क्या करते हैं, हमने मॉडल को डायग्नोज करते हैं। बाय द वे ये मैंने कुछ फिगर्स बनाई हैं, कोड मैंने दिए हैं, मैं सिर्फ फिगर्स दिखाता हूँ। ये आइडियल केस है, ठीक है। तो यहाँ पे ईपॉक्स की बेस पे आपके जो, अ, डिफरेंट ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस है ना, वो एट अ टाइम उसमें चेंज आनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे इस फिगर में कुछ गलती हो गई है क्योंकि it should be decreasing not increasing, so there is something wrong with this figure. Zero से स्टार्ट हुआ, yes it should be decreasing. ये फिगर्स उल्ट हो गई हैं, मैं आपको इंशाल्लाह इसकी सही फॉर्म जो है वो पकड़ा दूंगा and then you can have an understanding. Yes, ये फिगर मुझे लग रहा है उल्ट हो गई है, जस्ट अ मिनट, मेरे पास एक और इसका हल है जो मैंने रेडीमेड रखा हुआ है और आपको वहीं पे जाके इसको दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर टेंसरफ्लो पे आप आए तो लर्न पे जाके, अ, introduction, TensorFlow, tutorials, preprocess the data, uh, let me see, yes this one, overfitting and underfitting. तो बाय द वे इनकी नोटबुक्स यहाँ पे पड़ी हुई हैं, यू कैन हैव अ लुक। इस तरीके से आप डेटा को देख सकते हैं कि आपका डेटा ओवरफिट हो रहा है या अंडरफिटिंग हो रहा है, और लर्निंग रेट इसका ज्यादा हो रहा है या कम हो रहा है। सो मैं यहाँ पे let me find out if can see, ये तो ज्यादा ही हो गया काम, मैं आपको ज्यादा ना दुविधा में नहीं डालना चाह रहा। Not this one, this one is not good. What training and validation loss curves show us. इस पे एक ब्लॉग भी था, was this one.
यस, बिल्कुल ये ब्लॉग है, ठीक हो गया, सही पहुंच गए हम। यहाँ पे इस ब्लॉग के अंदर इन्होंने बड़ी डिटेल में बताया हुआ है कि मॉडल का बिहेवियर कब अंडर फिटिंग है, कब ओवर फिटिंग है और कब आपने उस मॉडल को सेट करना है। तो जब आपका लॉस कुछ इस तरीके से होगा, यानी कि ये यहाँ से डिक्रीज कर रहा है और ये यहाँ से वैलिडेशन और ट्रेनिंग दोनों डिक्रीज कर रहे हैं, देन यू कैन सी कि ये अंडर फिट मॉडल होगा, ठीक है। जब आप इस तरीके से चेक कर रहे हैं आपका लॉस स्टार्ट में ज्यादा है लेकिन एट द एंड आपका कम हो रहा है, then you can say that कि इसके लिए फर्दर जो है हमें लर्निंग की जरूरत है, यानी कि ये अभी कम हुआ है लेकिन आधा खाया हुआ है। ये बिल्कुल ऐसे आके और नीचे से बिल्कुल स्टॉप जैसे हमने बनाई थी ना curve एक सौ बावन ईपॉक्स वाली, वैसे होना चाहिए। And then over fitting learning curve क्या होती है, वो ऐसी होती है, आपका मॉडल नीचे है फिर ऊपर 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 नीचे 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 फिर ऊपर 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 नीचे नीचे नीचे, तो वो डेटा ओवर फिटिंग का होता है, जिसको ईसीजी लाइंस भी बोला जाता है अक्सर औकात, कि वो एक रैंडम पैटर्न के अंदर आपको लर्निंग और ट्रेनिंग और वैलिडेशन दिखा रहा होता है। तो ये जो एग्जाम्पल है ये है आपकी ओवर फिटिंग लर्निंग curves की। फिर इसके बाद गुड फिट क्या होगा, good fit is this one जो स्टार्ट में हमारा आया था कि स्टार्ट से आपका मॉडल जो है वो उसका लॉस डिक्रीज करे, ट्रेनिंग का भी वैलिडेशन का भी, और ये फिर नीचे आता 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 एक प्लेन लाइन के अंदर आ जाए, ठीक है। This is how your good fit line should look like, सही है। और अंडर रिप्रेजेंटेटिव डेटा सेट, अगर आपका डेटा सेट कुछ उस तरीके से अंडर रिप्रेजेंटेटिव है तो ये काम होगा, यानी कि आपका डेटा पूरे का पूरा यहाँ पे यूज नहीं हुआ, ठीक है। और वैलिडेशन डेटा सेट अगर आपका बहुत अंडर रिप्रेजेंटेटिव है, यानी कि वैलिडेशन डेटा आपने सेलेक्ट कर लिया लेकिन वो डेटा को प्रेजेंट नहीं कर पा रहा, तो आपको उसकी परसेंटेज या रैंडमनेस चेंज करनी पड़ेगी, तो उसके लिए ये काम हो जाता है फिर। So you can have a look on this blog, this is very nicely written, और ये मैंने पिछले अपने कोर्सेज में भी दिया हुआ है, मैं आपको दोबारा से इसका लिंक भी भेज देता हूँ, and you can have a look. आपको अंडर फिटिंग, ओवर फिटिंग और ट्रेनिंग और वैलिडेशन लॉस की बेस पे ये सारी चीजें समझ आ जाएंगी, and it can help you in learning your machine learning algorithm. इसको Machine Learning, अगर Deep Learning और Machine Learning को देखा जाए तो नाम अगर यहाँ पे मशीन भी लिखा हुआ है डजेंट मैटर, ये मॉडल परफॉर्मेंस के लिए एक तरीका कार है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हम एक मैट्रिक को नहीं देख सकते कि मीन स्क्वायर्ड एरर बता दो, कि देख सकते हैं, क्यों नहीं देख सकते? क्योंकि each metric is changing with every epoch, epoch के साथ साथ चेंज हो रहे हैं, तो हमें ईपॉक्स के साथ साथ मैट्रिक्स की यूजेबिलिटी को देखना है, ठीक है। So that is why we have to learn it in a nice way. यहाँ पे अब हमारे पास आज का जो लेक्चर है खासतौर पे कॉल बैक फंक्शन का, रिग्रेशन प्रॉब्लम का, क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम का, अपने न्यूरल नेटवर्क को डिजाइन करने का, ये यहाँ पे समाप्त होता है, एंड होता है, फिनिश होता है। और मैं इस लेक्चर को रोकता हूँ। ड्रिल आपको पता है, अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे इट वुड बी नाइस, नहीं तो कम से कम सुनते रहो।